दोस्तो रोजाना गवर्रमेंट जोब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैंसे सब्सक्राइब कीजिए और साथी साथ बेल आइकन को भी दवा ले कर सकते हैं यहाँ पर ONGC, NAPAD, UPSC, RPSC, NC, CGPB और NHM के इंतरगत बंबर भर्तियों की अपडेट आ चुकी है साथ विभागों में आपर नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं और ओनलाइन आवेदन परकिरिया भी स्टार्ट हो चुकी है इस वीडियो में हम आपको complete जानकारी दिखाएंगे कि क्या यहाँ पर post-wise vacances निकली है, क्या eligibility कराइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की official notification के PDF डाउनलोड कर सकते हो, कैसे apply कर सकते हो और कब से कब तक आप apply कर सकते हो step by step पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में अंतक, इस वीडियो को पूरा देखने पर आपके सभी स्वाल और आउट के लिए रोगे तो चली दोस्तों बिना कोई वक्त कमाई शुरू करते हैं 5 सितंबर 2023 की साथ बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी जी हाँ दोस्तों जो यहाँ पर इसमें first number पर जोब निकली है, वो निकली है ONGC में ओल एंड नेचुरल गैस कोर्पोरेशन तेल एम प्राकरतिक गैस निगम लिमिटीड के इंतरगते बढ़ती है अप्रेंटिस के लिए आपर 2500 वैकेंसिज निकली है, बात अगर यहाँ पर इसकी important date की की जाए तो आवेदन इसके लिए एक सितंबर से सुरू हो चुके है, लास्ट इट बीच सितंबर है, रिजल्ट है सेलेक्शन की डेट 5 अक्टूबर 2023 है सेली graduate अपरेंटिस के लिए 9,000 है, डिप्लोमा अपरेंटिस के लिए 8,000 है, ट्रेड अपरेंटिस के लिए 7,000 रुपे है हो, all over India से आप apply कर सकते हो, ongcindia.com और ongcapprentice.ongc.co.in इसकी official website है, जिससे आप apply कर सकते हो, notification link पर क्लिक करके आप इसकी PDF डाउनलोड कर सकते हो, oil and natural gas corporation limited के ओर से, apprentice के लिए notification जारी हो चुका है, यहाँ पर location wise vacancies आप check out कर सकते हो, northern sector के लिए यहाँ पर trade wise vacancies दी गई है, total vacancies आप यहाँ पर, आप scroll down करते हो, check out कर सकते हो, 169 vacancies है, और यहाँ पर Mumbai sector के लिए भी देख सकते हो, 303, यहाँ पर alag-alag division के लिए vacancies की information दी गई ह western sector के लिए देख सकते हो, Mumbai sector के लिए total यहाँ पर 436 है, western sector के लिए यहाँ पर देख सकते हो, total vacancies जिसमें आपर scroll down करते हो, आप check out कर सकते हो, 732 है, eastern sector के लिए भी यहाँ पर total vacancies के अगर बात की जाए तो 593 है, southern sector के लिए भी यहाँ पर total इसमें 388 है, central sector के लिए भी यहाँ इसमें टोटल 202 है तो कुल मिलाकर 2500 वैकेंसी जहां पर इसमें निकली है यहां पर age criteria 18 से 24 hours है बात अगर यहां पर post wise qualification की की जाए तो आप यहां पर check out कर सकते हो जैसे की library assistant के लिए 10 वी pass cabin या room attendant के लिए 10 वी pass regional medical के लिए 10 वी pass office assistant के लिए 12 वी pass apply करेंगे mechanic auto electronic के लिए ITI से आप apply करोगे computer operator programming assistant के लिए IT pass और draftsman civil के लिए बी ITI electrician के लिए बी ITI से आप apply करोगे electronic mechanic के लिए ITI feature के लिए बी ITI से आप apply कर सकते हो इसी तरह यहां पर information and communication technology के लिए ITI से आप apply करोगे यहां पर instrument mechanic fire safety technician Machinist, Machinist, Automobile, Mechanic, Mechanic Diesel और Medical Laboratory Technician इन सभी के लिए आप देख सकते हैं आपर ITI से आप apply करोगे Activate HR के लिए BBA से आप apply करोगे, Account Exjective के लिए Bachelor degree graduation, Commerce से आप apply करोगे Laboratory Assistant के लिए BSC Chemistry से आप apply करोगे, Data Entry के लिए Graduate, Secretary Assistant, Store Keeper के लिए भी graduate से आप apply करोगे और यहाँ पर इन के लिए डिपलोमा इंजिनेरिंग से आप अपलाई करोगे यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर पैट्रोलियम एक्जिट्यू के लिए graduate साथ में जोलोजी से आप अपलाई कर सकते हो तो यहाँ पर यह post-wise qualification के आपको detail दी गई है पीडियप में यह आप complete जानकारी चेक कर सकते है अपलाई करने से पहले तो दोस्तो बात अगर यहाँ पर इसमें second number जोग की की जाए तो वो निकलिए National Bank for Agriculture and Rural Development में राष्टी किचियो, ग्रामीन, विकास बैंक, नाबाट के इंतरगति भरती यहाँ पर निकली है Assistant Manager Grade First की पोष्ट है, 150 vacancies इसके लिए आपर निकली है बात अगर डेट की की जाए तो इसके लिए आवीदन 2 सितंबर से चल ले है लाष्ट डेट भी 23 सितंबर 2023 है, फीस पैमेंट की लाष्ट डेट भी 23 सितंबर है फेस वन एक्जाम की डेट 16 अक्टोबर है, सेली 25,150 से 55,600 है परती महा के लिए बैचलर डिगरी से आप एपलाई कर सकते हो, 21 से 30 वर्स आयू सीमा इसके रहेगी फीस यहाँ पर जनरल OBCWS के लिए 800 है, SSTPH के लिए 150 है, जुकि आप डेबिट कार्ड, करेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग से ओनलाइन पैमेंट कर सकते हो प्री एक्जाम, मेन एक्जाम और इंट्यू के आधार पर सेलेक्शन होगा, ओनलाइन ही आप एपलाई कर सकते हो, ओल आवबर इंडिया से आप एपलाई कर सकते हो, नाभा.org यह की ओफीशल वेबसाइट है, जिससे आप ओनलाई कर सकते हो, नोटिफिकेशन लिंक पर क्ल करके आप इसकी ओफीशल पीडियाप डाउनलोड कर सकते हो, यहाँ पर आप स्क्रोल डाउन करते हो, कंपलीट डिटेल चेकाउट कर सकते हो, सबसे पहले डेट आप रीडाउट कर सकते हो, वेकेंसीज की इनफोर्मेशन दी गई, एसिस्टेंट मैनेजर, रूरल डेवलप बैंकिंग सर्विस के लिए यहाँ पर टोटल आप देख सकते हैं, डिस्सिप्लीन वाइस वेकेंसीज आप यहाँ से इसमें रीडाउट कर सकते हो, साथ से साथ दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें क्वालिफिकेशन की डिटेल दी गई है, और एज लिमिट की डिटेल दी है, सेलेक्शन क्राइटिरिया की इंतरकत आपको प्री और में एक्जाम के लिए पैटन और सलेबस यहाँ पर आपको दिया गया है, स्क्रोल डाउन करते विए, आप यहाँ से इसका पैटन और सलेबस भी रीडाउट कर सकते हो, जैसे कि प्री एक्जैमिनेशन के लिए यह पर भी आप ये पूरी पीडियाप एपलाई करने से पहले रीड कर सकते अग्जाम सेंटर की लिस्ट भी आपको पीडियाप में दे दी गई है बात अगर थर्ड नंबर जोग की की जाए तो वो निकलिया उत्तर प्रदेश सबोडिनेट सर्विस सेलेक्शन कमिशन में अधिन की लाश्ट पंदरा नॉंबर दो जार ते इस है सेली उनती जार दो सो से बानवे जार तीन सूर बावन सो से बीस हजार दो सो है बारवी क्लास पास केंडिडेट इस भरती के लिए अपलाई कर सकते हैं एज लिमिट की बात कि जाए तो अठारा से चालिस वर सायू सीमा हैं फीस सभी कैटिगरीज के लिए 25 रुप है जो कि आप SBI कलेक्ट और E चालान से जमा करा सकते हो रिटन एक्जाम से इसमें आपका सेलेक्शन किया जाएगा ओनलाइन एपलाई कर सकते हो यूपी उत्तर प्रदेश जोब लोकेशन है यूपी त्रिफल सी डोट जोवी डोट इसके ओफीशल गवर्मेंट वेबसाइट है जिससे आप ओनलाइन एपलाई कर सकते हो नोटिफिकेशन लिंक पर क्लिक करके आप इसकी यहां से पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हैं पर आपको सबसे पहले डेट दी गई है आविधन करने की उसके बाद में ओनलाइन जिनके इंतरकती है भरती होने जारे स्टैनों की पोस्ट के लिए यहां पर स्क्रोल डाउन करते हैं आप पूरा इपलाई कर सकते हो दैन उसके बाद एपलाई कर सकते हो बात अगर फोर्त नंबर जोग की की जाए तो वो निकले राजस्तान पब्लिक सर्विस कमिसन में लो आवेजन इसके लिए कल से स्टार्ट होने जा रहे हैं आवेजन के स्टार्टिंग डेट 6 सितंबर है लास्ट डेट 5 अक्टूबर है 15,600 से 49,600 से इली है PG, PhD, NET, SLE, T, SCT से आप एपलाई कर सकते हो 21,40 वर्षायू सीमा है एपलिकेशन फीश के अगर यहां पर बात करें त इसके बात दोस्तों जो यहां पर इसमें 5 नंबर पर जोब निकली है वो निकली है एमदबाद मुंसिपल कोर्पोरेशन में नगर निकम के इंतरकती भरती हैं Medical Official, Lab Technician, Pharmacist, Female Health Worker, Multi-Purpose Health Worker की पोस्ट है 1027 वैकेंसी जिसके लिए हाँ पर निकली है आवेदन इसके लिए 4 सितमबर से चल रहे है लास्टेट 18 सितमबर 2023 है से लिए आप नोटीस से चेक कर सकते हो 12th degree diploma MBBS से आप एपलाई कर सकते हो Minimum 18 वर्शायू सीमा है फीस भी आप category wise नोटीस से ही चेक कर सकते हो Test और Intu से chain होगा online apply कर सकते हो Amdabad गुजरात जोब लोकेशन है Amdabad city.joe.inage की official website है जिससे आप online apply कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जो 6 नंबर की जोब निकली है वो निकली है 36 गड़ प्रोफेशनल एक्जामिनेशन बोर्ड में Website परिक्सा मंदल CGPB के इंतरगतिवरती है And from technician की post है 188 vacancies है आवेदन इसके लिए 25 अगस से चल ले है Last date 10 सितंबर 2023 है और edit option की date 11 से 13 सितंबर है Exam date 24 सितंबर है 24 400 से 7200 से लिए 12 पास और IT से आप apply कर सकते हो 18 से 35 वर सायू सीमा है फीस आप category wise notice से चेक कर सकते हो Return exam से chain होगा online apply कर सकते हो 36 गर्ड जोब लोकेशन है Vyafam.cgstate.goe.in.h के official website है जिससे आप online apply कर सकते हो Notification link पर क्लिक करके आप इसकी भी ये PDF डाउनलोड कर सकते हो Complete details check out कर सकते हो इंदी में पूरी जानकारी दे दी गई है उसके बाद दोस्तों जो 7.0 लाश नंबर की जोब है वो निकली है National Health Mission राष्टे स्वाष्टे मिशन NHM महराष्टरा में State Program Manager, Senior Consultant, Public Health Consultant Program Manager, Accountant, Program Assistant, Data Anti-Operator और भी अन्य पोस्ट है 340 vacancies निकली है 11 सितंबर तक आप इसके लिए online आविदन कर सकते हो से इल लिए आप पोस्ट वाइज नोटिस से चेक कर सकते हो MBBS, BMS, BHMS, BMS, PDS, CA, MB, LLB, Degree, PG, Degree, Diploma से आप अपलाई कर सकते हो 18-37, 47 वर्ष आयू सीमा है Open category के लिए 300 रिजयो category के लिए 200 रुपे फीस है जो कि आप demand आप से payment करोगे यहाँ पर test और into से chain होगा आप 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 आपलाई कर सकते हो महराष्ट जोब लोकेशन है और ok.maharashtra.gov.in portal से आप online कर सकते हो notification link पर किलिक करके आप इसकी ए PDF डाउनलोड कर सकते हो then उसके बाद apply online कर सकते हो तो दोस्तों यह थी आज की यानि के 5 सितंबर 2030 मंगलवार की top 7 भर्षों की पूरी जानकारी अगर आपको अब बीन भर्षों के बारे में और जानकारी चाहिए तो आपको हमारी website का लिंक नीचे description पलस first comment box में मिल जाएगा और हमारे page पर visit करके आप इहीं से किसी भी भर्षी की notification डाउनलोड कर सकते हो और apply भी आप इहीं से कर सकते हो सभी भर्षों के important links आपको इंपर provide करा दे गए है तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही I hope इवीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करे साथ इसाथ दोस्तो अगर आपने भी तक हमारा यूटूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस पर हम डेली गावर्मेंट जोब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं